ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको कार्तिक मास के पाँच नियम बताऊँगा। कार्तिक मास के पाँच ऐसे नियम जिन्हें करने से आपके पास भरपूर धन आएगा, साथ ही आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। कार्तिक मास का महीना बड़ा ही पवित्र महीना है। कार्तिक मास में इस बार नौ राशियाँ बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। कार्तिक मास के ये नियम बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली हैं। अगर कार्तिक मास में ये पाँच नियम आपने बना लिए तो पुत्र प्राप्ति होगी, धन प्राप्ति होगी, घर में सुख और समृद्धि का वास रहेगा। कार्तिक मास का महीना भगवान कृष्ण का, भगवान विष्णु का प्रिय महीना है। कार्तिक मास में किए गए उपायन का विशेष लाभ मिलता है और हमारी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। कार्तिक मास में सबसे पहला नियम स्नान का। कार्तिक मास में जब आप कथा सुनेंगे तो आपको स्नान का विशेष महत्व पता चलेगा कि सबसे ज़्यादा महत्व है स्नान का। स्नान का होता है कि सूर्योदय से पूर्व स्नान आपको करना है। गंगा स्नान, जैसे आपके पास कोई नदी है, तालाब है या स्वयं गंगा मैया है आपके आसपास, तो वहाँ जाकर के आपको स्नान करना है। अब बात आती है, जो लोग माता गंगा से काफ़ी दूर रहते हैं, प्रतिदिन नहीं जा सकते, कोई त्योहारों पर ही जा पाते हैं, तो आपको क्या करना है, स्नान के जल में थोड़ा सा गंगा जल मिला करके ओम गंगाय नमः इस मंत्र का जाप करके आपको स्नान करना है, आपको गंगा स्नान का फल प्राप्त होगा। दूसरा नियम दीपदान का। पहला सबसे ज़्यादा महत्व होता है हमारे स्नान का, और दूसरा जो महत्व होता है, नियम जो होता है, वो होता है दीपदान का। दीपदान कहाँ कहाँ पर करने? पहला दीपक भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के सामने आपको जलाना है। श्री महालक्ष्मी नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करके कोई भी आपके मन में कामना है, देखना अगर ये नियम आपने निभा लिए तो बहुत जल्दी धन आएगा, पुत्र मिल की प्राप्ति होगी, नौकरी में प्रमोशन मिलेगा, जहाँ जैसे आप चाहते हैं वहाँ नौकरी मिलेगी, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। तो पहला दीपक आपको भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के सामने जलाना है। दूसरा दीपक तुलसी माता के सामने, तीसरा दीपक पीपल वृक्ष के नीचे। यह आप सुबह शाम जला सकते हैं। शाम का महत्व तो बहुत ज़्यादा होता है, सुबह भी आप जला सकते हैं जब कथा सुने। अगला दीपक शाम के समय घर के मेन दरवाजे पर, और एक अगला दीपक आपको अपने घर के मंदिर में, जहाँ पर सभी देवी देवताओं की प्रतिमा होती है और पितरों के सामने, ये दीपक है आपको जरूर जलाने हैं।
दोस्तों, तीसरा जो नियम है, पहला नियम स्नान को हो गया, दूसरा हो गया हमारे दीपदान का, तीसरा जो नियम हो गया वो हो गया गौ माता की पूजा का। कार्तिक के महीने में प्रत्येक व्यक्ति को, स्त्री पुरुषों को गौ माता का पूजन अवश्य करना चाहिए। कार्तिक के महीने में गौ माता की पूजा से भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं, माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और मनोकामना पूरी हो जाती है। कोई भी चीज़ ले जाइए, चाहे आप एक फल ही ले जाइए, और प्रतिदिन गौ माता को जरूर आपको खिलाना है। गौ माता की पूजा करने से पुत्र धन की प्राप्ति होती है, हर प्रकार की मनोकामना पूरी हो जाती है। चौथा नियम, तीन नियम हो गए। चौथा नियम, भगवान लड्डू गोपाल जी और सालग्राम जी को प्रतिदिन स्नान कराना, भगवान शिव का प्रतिदिन अभिषेक करना। ये दो आपको कार्य करने हैं कि प्रतिदिन लड्डू गोपाल जी को स्नान कराएं। स्नान का जो जल है वह पूरे घर में छिड़कना चाहिए। इससे घर में अगर कोई वास्तु दोष है या नकारात्मकता है तो वो खत्म हो जाती है और सकारात्मकता आती है। प्रतिदिन भगवान शिव को जल से अभिषेक करें। भगवान शिव को आपको जल जरूर अर्पण करना है और साथ ही भगवान के सामने दीपदान जरूर करें। ये नियम आपको जरूर निभाने हैं। पांचवा नियम, चींटियों को आटा डालना। ये बहुत ही अच्छा नियम है। शास्त्रों में लिखा हुआ है कि जो व्यक्ति प्रतिदिन गौ माता का पूजन करते हैं और चींटियों को लिए आटा डालते हैं, वो भी पवित्र महीनों में, तो व्यक्ति के मन में जो भी कामना हो वह मनोकामना अवश्य पूरी हो जाती है। इनका बड़ा महत्व होता है। जो व्यक्ति इन नियमों को निभाते हैं, एक दो हफ्ते में ही उनको बहुत ज़्यादा प्रभाव दिखने लग जाता है। तो कार्तिक मास में ये नियम आपको जरूर निभाने हैं। इन नियमों को करने से आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी और आपको विशेष लाभ मिलेगा। दोस्तों, अब मैं आपको भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। जो राशियां बेहद ही भाग्यशाली हैं, 9 राशियां हैं जो कार्तिक के महीने में माता लक्ष्मी की उन पर कृपा बरसेगी, साथ ही भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होगा और उनके जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां अवश्य दूर होंगी। पहली राशि है मेष राशि, जो कि बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की शुभ दृष्टि है। देवगुरु बृहस्पति की शुभ दृष्टि है, आपके प्रत्येक कार्य सिद्ध होंगे। पुत्र धन प्राप्ति का बहुत ही अच्छा योग आपका बना हुआ है। दूसरी जो राशि है वह है मिथुन राशि। मिथुन राशि का योग बहुत ही अच्छा है। मिथुन राशि वालों को बड़ा लाभ मिलने वाला है। आपकी मनोकामना पूरी होगी। माता लक्ष्मी की आपके ऊपर विशेष कृपा रहने वाली है, जिसकी वजह से आपके कार्य बनेंगे, व्यापार अच्छा चलेगा, नौकरी में प्रमोशन मिलेगा, हर प्रकार के मनोरथ आपके पूरे होंगे।
अगली जो राशि है वह है कर्क राशि। कर्क राशि बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली है। कर्क राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा, आपका भाग्य अच्छा रहेगा, भगवान की कृपा विशेष रूप से आपके ऊपर बरसेगी, आपकी मनोकामना पूरी होगी। अगली राशि है कन्या राशि, जो कोई बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। उसके बाद वृश्चिक राशि, धनु, मकर, कुंभ, ये राशियां बेहद ही भाग्यशाली हैं। पहली है मेष राशि, दूसरी है मिथुन राशि, तीसरी है कर्क राशि, चौथी है कन्या राशि, पांचवी है वृश्चिक राशि, छठवीं है धनु राशि, सातवीं है मकर राशि, आठवीं है कुंभ राशि और नौवीं है मीन राशि। ये राशियां हैं जो कार्तिक के महीने में बहुत ही भाग्यशाली चलेंगी। इनका योग बहुत ही अच्छा है। दोस्तों, जैसे ही कार्तिक के साथ पाँच सात दिन बीतेंगे, फिर दो राशियां थोड़ी कम मध्यम हो जाएंगी और दो राशियों का योग और ज़्यादा प्रबल हो जाएगा। प्रतिदिन कार्तिक के महीने में जो व्यक्ति यह दान पुण्य करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, उनकी मनोकामना अवश्य पूरी होती है। कार्तिक के महीने में प्रतिदिन कथाओं का श्रवण करना, भगवान की कथा का श्रवण करना, दीपदान करना, स्नान करना, इन सभी का बड़ा महत्व है। कार्तिक के महीने में जो व्यक्ति स्त्री पुरुष ये उपाय करते हैं, उनके जीवन में अगर कोई परेशानी आ रही है, प्रत्येक कार्यों में रुकावटें आ रही हैं, तो सारी रुकावटें धीरे धीरे दूर हो जाती हैं और मनोकामना पूरी होना शुरू हो जाती है। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बगल में बेल आइकन बटन को दबाएं हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो कार्तिक मास के महीने के ये पांच जो नियम हैं, यह आपको जरूर निभाने हैं। ये पांच नियम बहुत ही प्रभावशाली हैं और इन नियमों को निभाने से व्यक्ति की मनोकामना अवश्य पूरी हो जाती है। कमेंट में ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः जरूर लिखें और साथ ही इस मंत्र का प्रतिदिन जाप भी करें। इन मंत्रों का जाप करने से आपको खुद ही प्रभाव दिखेगा, आपकी मनोकामना पूरी होगी।